आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रिसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बज प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें आप एकस दिया हुआ है, चार एकस प्लस तीन बटा कितना? शेकस माइनस चार तो दीखें, हम आपे निकालना कितना है, एकस अब दीखें, जहां जहां पे एकस है, वहां वहां हम इस पूरे भेलू को रखेंगे, तो यहां कितना होगा? चार, तो यहां कितना होगा? यहां से कितना होगा? चार गुणा कितना होजागा? चार एकस प्लस तीन बटा, चार एकस माइनस चार प्लस तीन बटा, यहां होगा? चार एकस प्लस तीन बटा, चार एकस माइनस इतना? चार और यहां होगा माइनस कितना होगा? चार होगया, ठीक है? अब दीखें, अब पुछ हम हम हल करेंगे तो क्या आएगा उपर वाले को गुना करें तो कितना आएगा 16 एकस प्लस 12 बटा 26 माइनस 4 प्लस कितना हो गया 3 बटा 24 एकस प्लस 18 बटा कितना हो गया 26 माइनस 4 माइनस 4 ठीक है अब यहां से इसको और आगे बढ़ा है तो देखिए हम इसे हल करेंगे तो क्या होगा 16 एकस प्लस 12 इसका लगूता 26 माइनस 4 होगा तो क्या होगा प्लस 18 एकस माइनस 12 बटा हो गया 26 माइनस 4 अब यहां पर आगा नीचे इसका भी लगूताँ होगा तो कितना होगा 24 एकस प्लस 18 माइनस 24 एकस प्लस हो जाएगा 16 बटा 26 माइनस 4 अब यह देखिए तो अब यहां से क्या आएगा और यहां देखिए माइनस बारा से प्लस बारा कटेगा तो 16 18 कितना हो गया 34 x बट्टा हो गया 24 देखिए 24 x से 24 x कटेगा और यहां पूल आ जाएगा देखिए यहां होगा 18 1834 तो एकटके क्या आएगा बराबर x हो जाएगा यानि कि f of fx f of fx कमान कितना या x आया ठीक है अब हमें क्या निकलना है हमें f का प्रतिलोम निकलना ठीक है यानि कि हमें f इन्वर्स भी निकाल के देना है क्या होगा सबसे पहले हम मानते हैं कि fx प्राबर में कि वाई प्राबर कितना दिया हुआ है पर मैं देखिए 4x प्लस में तीन बट्टा 6x माइनस 4 जहां पर x ब्राबर नहीं है किसका दो बट्टा तीन का ठीक अब दीखिए अब हम इसे तिरिया गुणा करेंगे अगर तो यहां से क्या होगा y गुणा 6x माइनस 4 ब्राबर कितना हो गया 4x प्लस 3 और कोशिश करेंगे यहां से x का मान y के पद में निकालने के लिए यहां हो जाएगा 6x y माइनस 4y ब्राबर में कितना 4x प्लस 3 यहां से होगा दीखिए अगर हम इसको इधर ले आ है 6x y माइनस 4x ब्राबर हो गया 4y प्लस 3 अब यहां से हम x को अगर कॉमन लेंगे तो क्या आएगा 6x सुरी च्या 6y होगा 6y माइनस 4 ब्राबर में कितना 4y प्लस 3 तो यहां क्या होगा एक सुरी प्लस 3 ब्राबर में कितना हो जाएगा 4y प्लस 3 ब्राबर हो गया 6y माइनस 4 यहीं एक सुरी प्लस 3 ब्राबर में हो गया 6y माइनस 4 और यहीं x क्या है एक सुरी प्लस 3 ब्राबर 6y माइनस 4 यहीं कि एक फिन्वर्स कितना हो गया 4 ब्राबर में 3 ब्राबर 6 ब्राबर 4 धन्यवाद